वेल्कम फ्रेंड्स एक्जाम्स पास आ रहे हैं इसलिए आपको मेरी तरफ से रेगुलर अपडेट्स मिलते रहेंगे इसलिए मैं C.A. तरंजीत सिंग आज आपके लिए एक बार फिर से एक इजी फॉर्मूला लेकर आया हूँ जिसके साथ आप जो आपके सलेबस में बैंकिंग का चेप्टर है उसमें आपने जो बैलेंशिट प्रपेर करनी है और साथ में पी एंडल प्रपेर करना है जो उसके बच्चों की परफॉर्मेंस है जिनोंने टेस्स सिरीज जोईन की हुई है बहुत सैटिसफाइड हूँ क्यूंकि बच्चे बहुत हार्ड वर्क कर रहे हैं मैंने देखा है कि बच्चे प्रपरली ऐसे अपने टेस्ट को दे रहे हैं कि जैसे उनके एक्जाम्स ही चल रहे और हाँ मैं आपको आपके आंसर्स के उपर बहुत अच्छी अच्छी टिप्स साथ में कमेंट्स में लिकर दे रहा हूँ और जो आपके पेपर्स की चेकिंग चल रही है खास करके अडवांस अकाउंटिंग की वो आपको जल्दी ही दो तिन दिन में मिलने शुरू हो था और मैं चाता था कि मैं सभी बच्चों को यूट्यूब पर बताऊं कि आप बैंकिंग की बैलेंशिट को जल्दी से जल्दी में जस्ट फाइफ सेकंड में कैसे अपने माइंड में सेट कर सकते हो तो देखिए जो बैंकिंग की बैलेंशिट है उसका फॉर्मूला क्या ह CRD book by a folk, I.O.I.O. दुबारा सुनिए, CRD book by a folk, I.O.I.O. अब अपनी स्क्रीन पर देखिए अभी आपको सब कुछ क्लीर होने वाला है, देखिए मैंने क्या किया है कि बिल्कुल schedule के accordingly हम चल रहे हैं, कि schedule 1, 2, 3, 4 आपको नजर आ रहे हैं, और हर schedule के साथ मैंने कौन-कौन सी items हैं, उनके नाम लिखे हुए हैं, अब देखिए कि schedule 1 में आपको नजर आ रहा है, capital, और schedule 2 में आपको नजर आ रहे है, reserve and surplus, next, schedule 3 में deposits, then borrowings and other liabilities and provisions, बिल्कुल ऐसे ही चलते जाएं, और आप, मैंने जो आपको formula बोला था, उनके जो items के first first alpha bets हैं जरा, उनको देखिए, capital C, उसके बाद reserves R, उसके बाद deposits D, तो मैंने क्या formula बोला था, CRD, अब आगे देखिए, borrowings B, और other liabilities and provisions O, और उसके बाद cash and balances with reserve bank of India, means BOC book, तो क्या बना CRD book, आगे चलिए, balances with banks and money at call and short notice, investments, advances, अब ही रुकिए, मैंने क्या बोला था, CRD book, BAYA, means BAYA क्या हुआ आपका, ये 7, 8 और 9 नमबर schedule, उसके आगे देखिए, fixed assets, other assets, उसके बाद contingent liabilities, schedule 12 तक आपकी balance sheet complete होगी, तो क्या बना CRD book, बाद आपकी balance sheet complete, अब आगे के जो चार schedule हैं, schedule number 13, 14, 15 और 16, अब उनके आगे देखिए, interest and other income, और उसके बाद 15 और 16, interest expanded operating expenses, अब इनके ज़रा first alphabet उठाईए, तो आपको क्या मिलेगा, I O I O, तो मैंने आपको क्या बोला था, CRD book, BAYA book, I O I O, तो चलिए मेरे ख्याल से, balance it अब आपको, किसी को भी बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगेगी, तो इस वे से, अपने सारे schedules को retain कीजिए, और enjoy कीजिए, और एक बात, कि जिन बच्चे उने test series join की हुई है, अगले papers को भी ऐसे, बिल्कुल proper hard work लगा कर prepare करना, और जो बच्चे अभी सोच रहे हैं, कि हम join करें ना करें, मैं उनको एक बार ये जरूर suggest करना चाहूंगा, कि मौका हाथ से ना जाने दीजिए, एपरल वाली series की registration अभी चल रही है, बहुत बच्चे join कर रहे हैं, और मुझे उबीद है कि आगे भी बहुत जाने join करने वाले हैं, क्योंकि हमने जो joining की dates हैं, वो आज 2 या 3 दिन extend कर देनी हैं, तो जिस जिस बच्चे ने भी decision लेना हो, जल्दी से जल्दी decision लेजिए, और मारी series को join कीजिए, और मौकर का फाइदा उठाइए, thank you so much.